टाटा मोटर ने अपनी नेक्सोन SUV का लाइनप और ज्यादा एक्सपैंड कर दिया है बाइ एडिंग 5 न्यू अम्ट वेरियंट्स टाटा नेक्सोन पेट्रोल अम्ट का अब प्राइस शुरू होता है 10 लाक रुपीज से जब इस गाड़ी का लाउंच हुआ था तो नेक्सोन पेट्रोल अम्ट वेरियंट का प्राइस शुरू होता था 11.70 लाक से और डीजल वेरियंट का शुरू होता था 13 लाक रुपीज से यहाँ पे अब आपको एक नया बेस ट्रिम मिलता है जिसका नाम है स्मार्ट प्लस और उसके अंदर आपको कई सारे फीचर्स मिलते हैं जैसे की LED DRLs एक 7 इंच का टॉट्स्क्रीन फोर्टेन्मेंट यूनिट विद एपल का प्लेया और अंड्रोइड आउटो 4 speakers, electrically adjustable wing mirrors, drive modes, 6 airbags and ESC यहाँ पे अगर हम pure variant की बात करें तो वहाँ पे आपको फुल LED headlamps मिल जाते हैं और tail lights मिलती है, roof rails मिलते हैं, rear AC vents मिलते हैं, touch based HV AC controls मिलते हैं और एक 4 inch का digital color display मिलता है, साथी साथ इसके अंदर आपको voice commands का भी option मिलता है move करें, अगर हम pure S variant में तो उधर आपको कुछ additional features इसके उपर मिलते हैं जैसे कि एक sunroof मिल जाते हैं, automatic headlamps और wipers मिल जाते हैं और एक electrochromic rear view mirror मिलता है अगर आप हम बात करें नए trims के mechanical specs की, तो यहाँ पे आपको petrol version में 1.2 liter का turbo petrol engine मिलता है जो 120 PHP का power बनाता है और 170 Nm का talk बनाता है वही diesel variant के साथ आपको 1.5 liter का diesel engine मिलता है जो 115 PHP का power बनाता है और 260 Nm का talk बनाता है इन दोनों engine options में आपको manual और automatic gear options देखने को मिल जाते हैं आपके क्या views हैं regarding these new base trims launched by Tata वो आप हमें नीचे comments में बता सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आ है इस वीडियो लाइक कीजिए हमारी चानल को सबस्क्राइब करियो और bell icon को दबाना न भूले हमारे notification सबसे पहले पाने के लिए